अगर देखो आपके सामने दो प्रिंसिपल्स हैं, एक तरफ है रूल ऑफ लॉ और दूसरी तरफ मॉरल ऑब्लिगेशन, और दोनों में से किसी एक को आपको चूज करना है तो आप दोनों में से किसको तवज्जो दोगे, रूल ऑफ लॉ को या दूसरी तरफ मॉरल ऑब्लिगेशन को? ऐसा ही मामला सामने आया। दिल्ली से झांसी ट्रेन जा रही थी, ट्रेन में वाइस चांसलर मौजूद थे, उनको हार्ट अटैक आया। स्टूडेंट्स ने देखा कि वाइस चांसलर को एकदम से हार्ट अटैक आया है। बीच में आता है ग्वालियर झांसी से पहले, ग्वालियर में वाइस चांसलर को उतार लिया स्टूडेंट्स ने। वहां पे उनको कोई साधन नहीं मिला एकदम से हॉस्पिटल ले जाने के लिए, तो वहां पे कार खड़ी थी। कार ड्राइवर से थोड़ा फोर्सफुली कहा स्टूडेंट्स ने कि जल्दी से हॉस्पिटल लेके जाओ नहीं तो इनकी जान चली जाएगी, और जल्दी से उस कार में बिठा के हॉस्पिटल ले गए वाइस चांसलर को। लेकिन अफसोसजनक वाइस चांसलर की जान नहीं बची, बच पाई, हॉस्पिटल में उनकी डेथ हो गई। लेकिन बाद में पता लगा कि फोर्सफुली जिस पर्सन की कार को स्टूडेंट्स लेकर गए थे ना हॉस्पिटल में, वो हाईकोर्ट के जज की कार है। तो इसके बाद हाईकोर्ट के जज ने पुलिस से शिकायत की, पुलिस ने उन दोनों स्टूडेंट्स के खिलाफ केस दर्ज करके उनको गिरफ्तार कर लिया। तो जबरदस्त एथिकल डायलेमा, एक तरफ स्टूडेंट्स ने अपनी मॉरल ऑब्लिगेशन फुलफिल की, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने प्राइवेट प्रॉपर्टी को अनऑथराइज्ड ढंग से यूज किया, यानी रूल ऑफ लॉ को तोड़ा। इस वजह से उनके खिलाफ एक्शन हुआ, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन देखो मेरा तो स्टैंड ये है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, दोनों प्रिंसिपल्स में ना फिलहाल मॉरल ऑब्लिगेशन को ज्यादा तवज्जो दी जानी चाहिए थी। पुलिस ने इतना जल्दी एक्शन लिया, पुलिस को एक बार एंगेज करना चाहिए था स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट्स के साथ में देखना चाहिए था पूरा केस है क्या एक्शन लेने से पहले, क्योंकि इवन कानून भी कई सारे केसेस में गुड फेथ में अगर काम किया गया है तो कानून भी एक्सेप्शन देता है। ऐसे तो कल को कोई किसी की मदद नहीं करेगा, गुड समारिटन सामने नहीं आएंगे, एक्सीडेंट हो गया, किसी की जान खतरे में है, कोई मदद नहीं करेगा जिस प्रकार से पुलिस ने एक्शन लिया है। तो कानून को ना, यानी पुलिस को सोच समझ के एक्शन लेना चाहिए था। तो अभी इस मुद्दे पर प्रोटेस्ट किया जा रहा है स्टूडेंट्स के द्वारा कि गुड फेथ में मिस्टेक की गई है, ये बोनाफाइड मिस्टेक है, मलाफाइड मिस्टेक नहीं है, मकसद किसी की जान बचाना था। आप बताइए आपकी क्या ओपिनियन है इस इशू के ऊपर, आप किसको तवज्जो देंगे, रूल ऑफ लॉ को या फिर मोरल ऑब्लिगेशंस को? चलिए डिस्कशन स्टार्ट करें। डेट तो आज की 15 दिसंबर है, आज अच्छे अच्छे आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे। Special Category Status से संबंधित आर्टिकल है, Bihar मांग कर रहा है कि हमें स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस मिलना चाहिए। उसके बाद एक आर्टिकल लैंड Digitalization से संबंधित है और सबसे लास्ट में जो आर्टिकल है वो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी से संबंधित है। किस प्रकार से इजराइल पैलेस्टीन के इशू पे इंडिया की फॉरेन पॉलिसी थोड़ी ऊपर नीचे हो रही है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, Bihar के द्वारा काफी समय से मांग की जा रही है कि Bihar को Special Category Status दिया जाए।
देखो, हाल ही में ईस्टर्न जोन काउंसिल की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई थी पटना में। वहां पर होम मिनिस्टर अमित शाह के सामने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह मांग की और कुछ समय पहले Bihar कैबिनेट ने एक रेजोल्यूशन पास करके मांग की थी कि Bihar को Special Category Status दिया जाए। पहले हम बात करते हैं ये Special Category Status होता क्या है, उसके बाद ये बात करेंगे कि Bihar क्यों दावेदार है। देखो, ये जो कंसेप्ट है ना, किसी भी राज्य को Special Category Status देना, ये कंसेप्ट इमर्ज होके आया था उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1969 में, फिफ्थ फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशंस के आधार पर। उस समय फाइनेंस कमीशन ने यह सोचा था कि यार हमारे देश में ना कुछ राज्य तो ऐसे हैं जहां पे पहाड़ बहुत हैं, माउंटेन्स हैं, हिली स्टेट्स हैं, बहुत दूर दराज के एरियाज में है, बॉर्डर स्टेट्स हैं, वहां पे ना पहाड़ों की वजह से और बहुत दूर हैं, बॉर्डर स्टेट्स हैं, तो अच्छे से डेवलपमेंट नहीं आ पा रहा है, पॉपुलेशन भी काफी ट्राइबल है, तो क्यों ना उनको कुछ स्पेशल बेनिफिट दिया जाए। अभी मैं बताऊंगा स्पेशल बेनिफिट, पहले आप कहानी सुनिए क्या क्या स्पेशल बेनिफिट दिए जाते हैं। तो ना ये इस सोच के साथ फाइनेंस कमीशन ये कंसेप्ट लेके आया था Special Category Status. भी कुछ राज्य जो काफी पिछड़े हुए हैं, हिली स्टेट्स हैं, बॉर्डर स्टेट्स हैं, उनको Special Category Status दिया जाए और इससे उनको फायदा पहुंचाया जाए। तो ये क्राइटेरियाज रखे गए थे Special Category Status देने के लिए। हिली एंड डिफिकल्ट टेरेन होना जरूरी है, लो पॉपुलेशन डेंसिटी होना जरूरी है, या फिर significant tribal population, international border के साथ में स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही ज्यादा पुअर है, इकोनॉमी उस राज्य की डेवलप नहीं हुई है और रेवेन्यू के साधन बहुत ज्यादा कम है, स्टेट का खर्चा अच्छे से चल सके इसके लिए रेवेन्यू कमाने के साधन बहुत कम हैं। तो ये क्राइटेरिया फाइनेंस कमीशन ने रखे थे। अगर कोई राज्य इन क्राइटेरियाज को फुलफिल करता है तो उसे Special Category Status दिया जा सकता है। अब आप पूछोगे सर ये तो बताओ फायदे क्या दे, दिए जाते हैं सेंटर के द्वारा इन स्टेट्स को, Special Category Status वालों को। तो ये सारे फायदे दिए जाते हैं। सेंटर जो पैसा डिवाइड करता है ना स्टेट्स के बीच में, थर्टी परसेंट टोटल असिस्टेंस जाती है Special Category Status वाले स्टेट्स को। ये डिसाइड हुआ था गदगिल मुखर्जी फॉर्मूला में। हालांकि देखो ये चीज अब उतनी रेलेवेंट नहीं है क्योंकि प्लानिंग कमीशन तो अब खत्म कर दिया गया है, नीति आयोग आ गया था दो हज़ार पंद्रह में। अब तो देखो जो व्यवस्था लागू है, जो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने रिकमेंड किया था, सेंटर जो स्टेट्स को पैसा देगा इकतालीस परसेंट स्टेट्स को दे देगा, बाकी उनसठ परसेंट खुद रखेगा। अब ये व्यवस्था लागू है तो जो फायदे मिलते हैं Special Category Status वाले स्टेट्स को, उनमें ये वाला फायदा उतना रेलेवेंट आज के समय नहीं है। लेकिन और बहुत सारे फायदे मिलते हैं Special Category Status वालों को, सिर्फ एक फायदे की बात नहीं है। दूसरा फायदा देखिए, देखो बहुत सारी ना सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं, जैसे पीएम किसान स्कीम है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। अब इन स्कीम्स के लिए ना सेंट्रल गवर्नमेंट जो पैसा देती है स्टेट्स को, देखो जो जनरल स्टेट्स है ना, फॉर एग्जांपल पंजाब हरियाणा है, जिनको स्पेशल स्टेटस नहीं मिला हुआ, इन स्कीम्स की इंप्लीमेंटेशन के लिए पैसा इस प्रकार से शेयर होता है, या तो 60% सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, 40% स्टेट गवर्नमेंट देती है, या फिर 80-20 का रेशो रहता है, 80% सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, 20% स्टेट गवर्नमेंट देती है। लेकिन Special Category Status वाले स्टेट्स के लिए सिचुएशन अलग होती है। वहां अगर इन स्कीम्स को यानी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स को इंप्लीमेंट करना है ना, तो 90% पैसा सेंटर अपनी जेब से देती है और सिर्फ 10% पैसा Special Category Status वाले स्टेट्स को अपनी जेब से देना होता है। तो यह फायदा है। नेक्स्ट फायदा देखिए, इंसेंटिव्स फॉर इन्वेस्टमेंट। चूंकि देखो Special Category Status वाले स्टेट्स पिछड़े हुए होते हैं, तो काफी रियायत दी जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इन स्टेट्स को कि आपके यहाँ पे जो फैक्ट्रीज लगेंगी उनको एक्साइज टैक्स कम देना पड़ेगा, कस्टम ड्यूटी कम देनी पड़ेगी, इनकम टैक्स कम देना पड़ेगा, कॉर्पोरेट टैक्स रेट कम होती है। ये जानबूझ के कम किया जाता है ताकि ज्यादा लोग इन स्टेट्स में इन्वेस्ट करें, यहाँ पे डेवलपमेंट आए, यहाँ पे स्टेट्स को रेवेन्यू के सोर्स मिले। Next, debt management privileges. अब Special Category Status वाले स्टेट्स है ना, उनको ये बेनिफिट दिया जाता है, फॉर एग्जांपल डेट स्वैपिंग का, डेट स्वैपिंग, डेट रिस्ट्रक्चरिंग। इसमें यह होता है आपके ऊपर इतना डेट है, आप नहीं दे पा रहे हो, चलो इसे रिस्ट्रक्चर कर देते हैं, चलो इसका टाइम पीरियड थोड़ा बढ़ा देते हैं, चलो थोड़ा इंटरेस्ट माफ कर देते हैं, इंटरेस्ट कम कर देते हैं। इस प्रकार की चीजें होती हैं Special Category Status वाले स्टेट्स के साथ में। नेक्स्ट है carry forward provision for unspent funds. मान लीजिए सेंटर ने स्टेट्स को फंड दिया, मतलब Special Category Status वाले जो स्टेट्स हैं उनको फंड दिया एक साल में हजार करोड़, वो राज्य खर्च कर पाया सिर्फ 700 करोड़, तो इनके पास छूट होती है, जो ये स्पेंड नहीं कर पाए ना 300 करोड़, उसे ये कैरी फॉरवर्ड कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, अगले साल जाके खर्च कर सकते हैं। लेकिन बाकी स्टेट्स के साथ में ये लिबर्टी नहीं होती, अगर वो नहीं खर्च पाए कर पाए एक साल में सेंटर ने दिया था तो उनका फंड लैप्स कर जाता है, वो कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाते। तो ये सारे फायदे हैं। अब आप पूछोगे सर फायदे तो समझ में आ गए, पहले ये तो बताओ कि कौन कौन से राज्यों को अभी तक मिला है Special Category Status. ये तो देखो आप बता दोगे क्योंकि आपको क्राइटेरियाज पता है, क्राइटेरियाज के आधार पे आप बता दोगे कौन कौन से राज्यों को हमारे देश में मिल सकता है और कौन कौन से राज्यों को नहीं मिल सकता। तो ये देखो जम्मू एंड कश्मीर, असम, नागालैंड, ये फर्स्ट थ्री स्टेट्स थे जिनको Special Category Status मिला 1969 में।
उसके बाद 11 स्टेट्स को मिल चुका है अभी तक, असम, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड, तेलंगाना। अब अगर आप ध्यान से डिस्कशन सुन रहे हो तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन जरूर आना चाहिए कि सर बाकी सारे स्टेट्स तो ठीक है, तेलंगाना को क्यों मिला? देखो, तेलंगाना राज्य बना था 2014 में, पिछड़ा हुआ राज्य था, नया राज्य था, सरकार चाहती थी इन्वेस्टमेंट आए, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए तेलंगाना को स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस दिया गया था। तो तेलंगाना आप देखोगे ना तो बाकी सारे स्टेट्स की तरह क्राइटेरियाज पर उस प्रकार से खरा नहीं उतरता है। हिली स्टेट होना चाहिए और बॉर्डर स्टेट होना चाहिए, इंटरनेशनल बॉर्डर लगता, लेकिन फिर भी तेलंगाना को दिया गया एक एक्सेप्शन की तरह। तो Bihar भी एक्सेप्शन मांग रहा है, Bihar कह रहा है कि हमें भी Special Category Status दे दो। Bihar ये कहता है कि हमारी पर कैपिटा इनकम बहुत ही कम है, 49,470, जबकि महाराष्ट्र की 2,15,000, गुजरात की 2,50,000। बाकी सारे क्राइटेरियाज को Bihar फुलफिल करता है, लेकिन हिली टेरेन नहीं है, ज्योग्राफिकली डिफिकल्ट एरियाज नहीं है। बट Bihar की मांग ये है कि हमारे यहाँ पे ना डिजास्टर बहुत आते हैं। नॉर्थन रीजन जो है Bihar का, वहाँ पे बहुत सारे फ्लड्स आती हैं और साउदर्न पार्ट में बहुत सारे ड्रोट्स आते हैं, लगातार आते रहते हैं, जिसकी वजह से Bihar को बहुत नुकसान पहुंचता है। गरीबी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, बैकवर्डनेस बहुत ज़्यादा है, तो स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस दिया जाए Bihar को। अब देखो चैलेंजेस हैं कुछ Special Category Status के साथ में। अगर देखो Bihar की तरह बाकी राज्य भी Special Category Status मांगने लगे तो सेंटर के ऊपर काफ़ी फिस्कल इंप्लीकेशन आ जाएगा, क्योंकि बहुत फाइनेंशियल कमिटमेंट्स पूरी करनी पड़ती हैं। और दूसरा चीज़ ये भी है, एक स्टेट को देंगे तो बाकी स्टेट भी मांगने पड़ेंगे, बाकी स्टेट भी मांगेंगे तो किस किस को देंगे। नेक्स्ट पॉइंट, जो क्राइटेरिया है ना अभी Special Category Status देने का, उस क्राइटेरिया पर सहमति नहीं है सभी स्टेट्स की। मतलब एक बार आपने किसी राज्य को एक्सेप्शन दिया ना, बाकी लोग बोलेंगे हम भी इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, हमें भी दो। नेक्स्ट, यूनिफॉर्म ट्रीटमेंट देना जरूरी है स्टेट्स को। बाकी राज्यों को ये लगेगा कि हमारे साथ गलत ट्रीटमेंट हो रहा है, सबके साथ इक्वल ट्रीटमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट, इंक्रीज एलोकेशन, ये वो वाला पॉइंट है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के बाद तो अब स्टेट्स का शेयर जो है वो 41% है, तो फायदा तो है Special Category Status का, लेकिन उतना भी नहीं है जितना पहले हुआ करता था। नेक्स्ट पॉइंट, इवन देखो Special Category Status वाले पिछड़ गए, हरियाणा पंजाब इनको Special Category Status नहीं मिला हुआ है, ये आगे निकल गए। जम्मू कश्मीर उत्तराखंड ये काफी पीछे रह गए डेवलपमेंट के मामले में।
वे फॉरवर्ड क्या है? सबसे पहले तो आप क्राइटेरिया पे सहमति बनाओ, क्या क्राइटेरिया होना चाहिए Special Category Status देने के लिए। ये क्राइटेरिया जो है वो बहुत पुराना है, 1969 का है। क्राइटेरिया को आप चेंज कर सकते हो समय के अनुसार। नेक्स्ट, इकोनॉमिक पॉलिसी इंटीग्रेशन। देखो स्पेशल कैटेगरी का बेनिफिट मिलना किसी भी राज्य की इकोनॉमी को स्टिमुलस तो प्रोवाइड करता है, बूस्ट तो देता है, लेकिन अंत में मैटर क्या करती हैं उस राज्य की पॉलिसीज, इकोनॉमिक पॉलिसीज कैसी हैं उस राज्य की, ये फैक्टर मेजर रोल प्ले करता है कि उस राज्य में डेवलपमेंट आएगा या नहीं आएगा। कुछ राज्यों की इकोनॉमिक पॉलिसीज अच्छी नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, देखो स्टेट्स को ना अपनी इंडस्ट्रियल स्ट्रेंथ को रिकॉग्नाइज करना चाहिए। हर एक राज्य का ना किसी ना किसी मामले में तो स्ट्रेंथ है, मजबूती है, तो राज्यों को ना अपनी स्ट्रेंथ पहचान के वहां पे ज्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए, सेल्फ रिलायंट बनने की ज्यादा कोशिश करनी चाहिए बजाय कि सेंटर की मदद पे पूरी तरह से डिपेंड हो जाना। लास्ट में रघुराम कमे-, रघुराम राजन कमेटी 2013 में गठित की गई थी इस मुद्दे पर। तो इन्होंने ना ये सजेस्ट किया था कि अगर आपको स्टेट्स को मदद देनी है ना कुछ पिछड़े हुए राज्यों को, तो Special Category Status देने के बजाय एक और इंडेक्स अपनाओ, मल्टी डायमेंशनल इंडेक्स। सिर्फ पर कैपिटा इनकम मत देखो, पर कैपिटा इनकम के आधार पे आप किसी राज्य की मदद कर दोगे ना तो उस राज्य के पास मोटिवेशन ही नहीं होगा अपना, अपने को इंप्रूव करने का। तो आप मल्टी डायमेंशनल इंडेक्स देखो, बहुत सारी चीज़ें देखो, उस स्टेट में हेल्थ का क्या लेवल है, एजुकेशन का क्या लेवल है, पीने के पानी की क्या व्यवस्था है, फिर उसके बाद ये देखो कि किसने कितना अच्छा काम किया है और काम के हिसाब से फिर आप मदद दो। इससे क्या होगा, मोटिवेशन होगा विभिन्न राज्यों के पास में कि हाँ अच्छा काम करना है, अच्छा काम किया तो सेंटर हमें और फंड देगा। तो ऐसी चीज अपनाने की आवश्यकता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Special Category Status से संबंधित। आपकी क्या राय है, Bihar को Special Category Status मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल लाइव मीट का Land रिकॉर्ड्स के डिजिटाइजेशन से संबंधित है। देखो 2001 में ना एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया था, गति शक्ति। गति शक्ति क्या है? देखो हमारा देश ना तेजी से ग्रो कर रहा है, डेवलप कर रहा है, कनेक्टिविटी बहुत जबरदस्त हो रही है धीरे धीरे। तो ना विभिन्न डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज के बीच में ना कोऑर्डिनेशन होना बहुत जरूरी है। जैसे National Highway Authority of India, railway department, civil aviation department और जो इनर इनलैंड वाटरवेज वाला जो डिपार्टमेंट है, सबके बीच में कोऑर्डिनेशन होना जरूरी है। सारे मिलके काम करें तो ना और भी बेहतर ढंग से कनेक्टिविटी को इंप्लीमेंट किया जा सकता है, कनेक्टिविटी और अच्छी बनाई जा सकती है, रिडंडेंसी को बचाया जा सकता है। पता लगे जैसे national highway national highway authority of India को एक हाईवे बनाना है और उसने काम स्टार्ट कर दिया, बाद में रेलवे वाले बोले अरे यहाँ पे तो हमें लाइन भी बिछानी थी, अगर पहले आप बोलते तो हम मिलके काम कर लेते। तो ना ये जो गति शक्ति प्लेटफॉर्म है ना, इसमें ना सारे कनेक्टिव कनेक्टिविटी वाले डिपार्टमेंट हैं। देखो जैसे सिविल एविएशन मिनिस्ट्री है, इसके अलावा रोड ट्रांसपोर्ट वाली मिनिस्ट्री है, सब इस प्लेटफॉर्म पे आके ना पीएम गति शक्ति पे आके अपना अपना ना मास्टर प्लान बताते हैं कि आने वाले समय में ना हमारा ये प्लान है, हम ये ये हाईवे बनाने वाले हैं। रेलवे वाले बताते हैं कि हम यहां यहां पे लाइन बिछाने वाले हैं। होता इससे ये है कि पता लग जाता है। अब National Highway Authority of India को हाईवे बनाना है तो वो देख लेंगे कि रेलवे वाले को अभी प्लान है यहाँ पे, तो आपस में वो कोऑर्डिनेशन कर लेते हैं कि चलो मिलके बनाते हैं, रिसोर्सेज को बचाएंगे। ये फायदा है इस पीएम गति शक्ति प्लेटफॉर्म का। इससे क्या है, PM Gati Shakti national master plan बन जाता है, रिसोर्सेज बहुत सेव हो जाते हैं। लेकिन इसके लिए ना एक चीज जरूरी है, वो चीज जरूरी है Land रिकॉर्ड्स का डिजिटाइज होना। तो सरकार अपनी तरफ से कोशिश कर रही है। थर्टीन मेजर स्टेट्स और फोर यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं जिन्होंने ना अपने सारे Land रिकॉर्ड्स डिजिटाइज करके इस प्लेटफॉर्म पे अपलोड कर दिए हैं। अभी कुछ ही राज्य बचे हैं, देखो सिर्फ छह स्टेट्स और एक यूटी बची है लक्षद्वीप, जिन्होंने अपने Land रिकॉर्ड्स को डिजिटाइज नहीं किया है और इस प्लेटफॉर्म पे अपलोड नहीं किया है। एक बार देखो पूरे देश के Land रिकॉर्ड्स डिजिटाइज होकर इस प्लेटफॉर्म पे अपलोड हो जाएंगे तो फिर तो नए नए प्रोजेक्ट चलाना, इंप्लीमेंट करना, लैंड एक्वायर करना और भी ज्यादा आसान हो जाएगा। तो ये मैंने आपको ब्रीफ में बैकग्राउंड बताया। अब Land रिकॉर्ड्स के डिजिटाइजेशन से संबंधित इशू को हम थोड़ा और डिटेल से देखते हैं। Land देखो एक बहुत ही ज्यादा बहुमूल्य संसाधन है किसी भी देश के लिए, और इंडिया जैसा देश जिसमें पचास परसेंट आबादी तो खेती में लगी हुई है, एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है, तो इंडिया में Land की इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। पॉपुलेशन भी इंडिया की काफ़ी ज़्यादा है। इस वजह से Land रिकॉर्ड को, मतलब कौन सी ज़मीन किसके नाम पे है, कौन से ज़मीन के टुकड़े का मालिकाना हक किसके नाम पे है, ये जो Land रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम है ना, इसका हमारे देश में मॉडर्न, इंक्लूसिव और ट्रांसपेरेंट होना जरूरी है। ट्रांसपेरेंट मतलब कोई भी पर्सन देख ले कि ये Land का टुकड़ा इसके नाम पे है, ताकि बेवकूफ ना बनाया जा सके। पहले के समय में क्या होता कि बेवकूफ बहुत बना दिया जाता था, ये बोल दिया जाता था कि ये जमीन मेरी है और बेच दिया जाता था जमीन को। वास्तव में पता लगता था कि वो जमीन किसी और की है या फिर सरकार की है। तो Land रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम को दुरुस्त करना जरूरी है। इसके लिए शुरुआत में दो हज़ार आठ में एक प्रोग्राम आया था, National Land Record Modernisation Programme, N L R M P. लेकिन दो हज़ार सोलह में सरकार ने इसे रिस्ट्रक्चर कर दिया और नया प्रोग्राम बना Digital India Land Record Modernisation Programme, D I L R M P. ये प्रोग्राम अभी चल रहा है Land रिकॉर्ड को मॉडर्नाइज करने के लिए।
ये एक सेंट्रल स्कीम है और 100% जो फंडिंग है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आ रही है। इस प्रोग्राम के लिए DILRMP यानी कि digital India land record modernisation programme. अब शुरुआत में जैसे मैंने आपको बताया लैंड की इंपॉर्टेंस बताई जाती है, जैसे लाइवलीहुड सोर्स है, लैंड पे लोग रहते हैं, एनिमल्स या फिर पशु पक्षी जो हैं उनको भी लैंड तो चाहिए ही ज़िंदगी जीने के लिए। इकोनॉमिक इम्पैक्ट, लैंड पर ही तो इंडस्ट्रियलाइजेशन वाली एक्टिविटीज़ होंगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, स्पेशल इकोनॉमिक जोन के लिए लैंड जरूरी है। बहुत सारा नेचुरल रिसोर्सेज लैंड पर मिलता है, minerals, waters, forest, cultural significance. Land को हम हमारी आइडेंटिटी के तौर पे भी देखते हैं, जन्म कहाँ पे हुआ, जन्मभूमि क्या है, और जैसा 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 लैंड होता है वैसा कल्चर भी इवोल्व होता है। जैसे पहाड़ों में अलग तरह का लैंड है, मतलब ज्योग्राफिकल फीचर अलग है तो वहाँ पे कल्चर अलग है, डेजर्ट में कल्चर अलग है। ये तो सिर्फ देखो तीन चार पॉइंट हैं, लैंड की इंपॉर्टेंस में तो आप बहुत सारे पॉइंट्स लिख सकते हो। अब बात करते हैं लैंड रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम की आवश्यकता क्यों है। सबसे पहला पॉइंट ट्रांसपेरेंसी। अगर देखो लैंड रिकॉर्ड्स डिजिटाइज होंगे तो कहीं से भी लैंड रिकॉर्ड्स को एक्सेस किया जा सकता है। पहले क्या होता था, बहुत ज़्यादा रजिस्टर्स को ओपन करने पड़ते थे, रिकॉर्ड्स खोजने पड़ते थे ये पता लगाने के लिए कि वास्तव में ये ज़मीन किसके नाम पे है। लेकिन अगर देखो लैंड रिकॉर्ड्स को आप जोड़ दोगे दूसरे डेटाबेस के साथ, फॉर एग्जांपल आधार के साथ, टैक्स रिकॉर्ड्स के साथ, तो फिर लैंड रिकॉर्ड्स को एक्सेस करना बहुत आसान आ जाएगा। एक क्लिक पे आप पता लग, लगा सकते हो कि इस बंदे का आधार कार्ड नंबर ये है, इसके नाम पे ये ये लैंड्स रिकॉर्डेड हैं, तो डिस्प्यूट्स कम हो जाएंगी। रिड्यूस्ड लिटिगेशन का पॉइंट ये है, अभी देखो लैंड के ऊपर ना बहुत सारे विवाद हो जाते हैं, इवन परिवार में ही विवाद हो जाते हैं। लैंड एक ऐसी चीज है जिसको लेके परिवार में टूट आ जाती है, ये जमीन किसके नाम पे है, फिर पुराने रिकॉर्ड्स को खोजा जाता है कि वास्तव में कितनी जमीन इसके नाम पे है, बाउंड्री कहाँ पे है जमीन की। लैंड में जो, जो पड़ोसी होते हैं, मान लीजिए इतनी जमीन ए पर्सन के नाम पे है, इतनी जमीन बी पर्सन के नाम पे है, तो बाउंड्री को लेकर विवाद हो जाते हैं कि असल में बाउंड्री ये नहीं है, मेरे पास ज़्यादा जमीन आएगी। तो अनेकों लैंड डिस्प्यूट्स कोर्ट में सामने आते हैं। अगर देखो लैंड रिकॉर्ड्स डिजिटाइज होंगे ना, तो इस प्रकार के डिस्प्यूट्स सामने आने बहुत कम हो जाएंगे। जुडिशरी का जो इंपॉर्टेंट टाइम है वो बचेगा। तीसरे नंबर पे promotion of development and growth. अब देखो पूरे लैंड रिकॉर्ड्स अगर डिजिटाइज रहेंगे, सरकार भी आसानी से डिसीजन ले सकती है कि कहाँ पे कौन से जगह पर इंडस्ट्रियलाइजेशन ज़्यादा आना चाहिए, कौन सी ज़मीन बिल्कुल सही है, इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करने के लिए। रोड अगर बनाना है, कुछ लैंड एक्वायर करना है तो भी सरकार को काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी। विद इन क्लिक्स पता लग जाएगा कि कौन सी ज़मीन किसके पास में है, ज़मीन का एक्विजिशन आसान हो जाएगा। तो इससे डेवलपमेंट एंड ग्रोथ का प्रमोशन होगा और इक्विटी भी आएगी। मतलब इक्विटी का मतलब है असमानताएं कम होंगी। हालांकि ये पॉइंट जो है थोड़ा आइडियल पॉइंट है। पॉइंट ये है, जब देखो लैंड रिकॉर्ड्स डिजिटाइज होंगे तो पता लग जाएगा किसके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है, तो फिर लैंड रिफॉर्म्स लाना और भी आसान हो जाएगा। इवन जो भूमि अनुपजाऊ है उसके बारे में सरकार अच्छे से प्लानिंग कर सकती है कि इस लैंड के एरिया को हमें रिक्लेम करना है, अनुपजाऊ से उपजाऊ बनाना है यानी फर्टाइल बनाना है, तो इक्विटी आएगी, मतलब लैंड के मामले में असमानताएं कम होंगी। लेकिन देखो कुछ चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस क्या हैं, एक सेकेंड, हाँ अब ठीक है। तो चैलेंज देखो सबसे पहला है lack of coordination among states. Challenges discuss करने से पहले ना एक बार मैं आपको ये जो प्रोग्राम है ना 2016 का, इसके बारे में बेसिक पॉइंट्स बता देता हूं, कैसे लैंड्स को डिजिटाइज किया जा रहा है। ये देखो की फीचर्स क्या है DILRMP के। सबसे पहला point, unique land parcel identification number. जैसे देखो हमारे देश में हर एक पर्सन का एक यूनिक आधार कार्ड नंबर है, उसी प्रकार से हमारे देश में जितने भी लैंड के टुकड़े हैं ना, जितने भी लैंड पार्सल हैं, उनका 14 अंकों का एक नंबर है। आप कह सकते हो लैंड के टुकड़े का आधार नंबर है ULPIN, unique land parcel identification number. इस नंबर की सहायता से पता लग जाएगा लैंड कहां का है, उसके कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, मतलब बिल्कुल पिन पॉइंट किया जा सकता है ULIP की सहायता से कि ये लैंड एग्जैक्टली स्पेसिफिकली कहां पे मौजूद है, बिल्कुल कोऑर्डिनेट्स के साथ में। नेक्स्ट पॉइंट है national generic document registration system NGDRS। पहले एक प्रॉब्लम ये हुआ करती थी, जैसे हरियाणा में लैंड का रजिस्ट्रेशन अलग तरीके से होता है, पंजाब में अलग तरीके से होता है, डॉक्यूमेंट में अलग अलग चीजों की आवश्यकता होती है, केरला में अलग ढंग से। लेकिन इस प्रोग्राम का एक फीचर ये है कि लैंड का अगर रजिस्ट्रेशन करवाना है किसी को भी, पूरा स्टैंडर्डाइज हो जाएगा फॉर्मेट। फॉर्मेट का स्टैंडर्डाइज होना मतलब जैसे पहले पेज पे लैंड की इंफॉर्मेशन होगी, दूसरे पेज पे बेच कौन रहा है, तीसरे पेज पे खरीद कौन रहा है, सबके आधार कार्ड, पैन कार्ड, मतलब इस प्रकार से पूरा जो लैंड रजिस्ट्रेशन का सिस्टम है वो स्टैंडर्डाइज हो जाएगा। नेक्स्ट, 22 भाषाओं में, आठवें शेड्यूल में जो 22 भाषाएं आती हैं ना, उनमें लैंड रजिस्ट्रेशन का डॉक्यूमेंट जो है ना उसे ट्रांसलेट किया जा सकता है। ऐसा प्रोग्राम का फीचर है DILRMP का। सबसे लास्ट में इनहेंस्ड सर्विसेज।
ये प्रोग्राम जो है और भी काफ़ी सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जैसे caste income domicile certificate issue करना, online access to crop profile, crop insurance, e linkage to credit facilities, ये सारी एक्सटेंडेड सर्विसेज भी डीआईएल आरएमपी प्रोग्राम के तहत एक्सेस की जा सकती हैं। अब एक बार आते हैं चैलेंजेस की तरफ। पहला चैलेंज ये है, प्रोग्राम तो अच्छा है लेकिन विभिन्न स्टेट्स अभी भी आपस में कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। Next, insufficient resource and capacity. Programme सरकार ने चला दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिसोर्सेज इतने ज्यादा एलोकेट नहीं किए हैं, स्टाफ की दिक्कत है, इक्विपमेंट्स की दिक्कत है, इंफ्रास्ट्रक्चर की दिक्कत है अलग अलग लेवल्स पे। नेक्स्ट, अवेयरनेस नहीं है अभी इस प्रोग्राम के बारे में। इस प्रोग्राम को सफल बनाना है तो अवेयरनेस होनी चाहिए लैंड के मालिकों में, बायर्स में, जो बिचौलिए हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स हैं, उनमें हर एक लेवल पे अवेयरनेस आएगी तभी जो ये प्रोग्राम है वो सफल साबित होगा। अब बारी आती है क्या करना चाहिए। सबसे पहले अलग-अलग राज्यों में जो लैंड लॉज या पॉलिसीज हैं उनको सेम बनाओ। अभी दिक्कत एक ये भी है, अलग-अलग राज्यों में लैंड की पॉलिसीज अलग-अलग हैं, लैंड के कानून अलग-अलग हैं, क्योंकि लैंड एक स्टेट सब्जेक्ट है। तो पहला काम ये करो, हार्मोनाइज करो, सिमिलर लैंड लॉज और पॉलिसीज होने चाहिए अलग-अलग राज्यों में। दूसरे नंबर पे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स अपना अपना एक्सपीरियंस, अपनी अपनी बेस्ट प्रैक्टिसेस शेयर करें चैलेंजेस को एड्रेस करने के लिए। नेक्स्ट, अगर देखो कोऑर्डिनेशन अच्छा होगा सेंटर और स्टेट्स के बीच में, ज़्यादा अच्छे से इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट की जा सकती है, ज़्यादा ग्रोथ इंश्योर की जा सकती है। ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी कैसे इंश्योर की जाए, स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाए उन लोगों के अगेंस्ट जो सिस्टम को मैनिपुलेट करते हैं। ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म होना चाहिए। रिसोर्स कैसे मोबिलाइज किए जा सकते हैं, प्राइवेट सेक्टर की हेल्प ली जा सकती है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत। अवेयरनेस फैलाई जाए, मार्जिनल सेक्शंस ऑफ सोसाइटी जो हैं उनको बताया जाए इस प्रोग्राम के बारे में। सरकार एक्टिवली इन्वॉल्व हो जिन लोगों के कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस करने के लिए, सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम चलाए जाएं। तो ये बेसिक पॉइंट्स हैं। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया लैंड डिजिटाइजेशन से संबंधित। इसके बाद देखो नेक्स्ट आर्टिकल शशि थरूर का है। Gaza इशू पे इंडिया का जो स्टैंड है वो ऊपर नीचे हो रहा है। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो शुरुआत में ना थोड़ा बैकग्राउंड बताया जाता है। 200 साल तक ब्रिटिशर्स ने देश पर रूल किया और जब देश को आज़ादी मिली ना तो इंडिया के लिए एक चीज़ बहुत ज़रूरी थी, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी। यानी 200 साल बाद आज़ादी मिली है तो अब इंडिया अपने डिसीजन खुद लेना चाहता है। और ये चीज़ दिखी नैम में, नॉन अलाइन मूवमेंट में। ना तो इंडिया यूएसए के ग्रुप में शामिल हुआ, ना ही पूरी तरह से यूएसएसआर के ग्रुप में शामिल हुआ, क्योंकि इंडिया को यह लगता था किसी ग्रुप में शामिल हो गए फिर हमारे डिसीजन कोई और लेगा, जबकि इंडिया अपने डिसीजन खुद लेना चाहता था। वैसे देखो ये इंडिया की ना ऑफिशियल अप्रोच थी, जबकि एक्शंस में काफी बार इंडिया ना वेस्ट के अगेंस्ट खड़ा दिखाई देता था और यूएसएसआर के साथ खड़ा दिखाई देता था। बाद में तो ये चीज और भी ज्यादा स्पष्ट सामने आई जब 1971 में फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन हुई यूएसएसआर के साथ। और पैलेस्टीन इशू की बात करें, पैलेस्टीन इजराइल इशू की, 1947 में जब पार्टीशन किया गया था ना यूएन के द्वारा इजराइल और पैलेस्टीन का, तो इंडिया ने इस रेजोल्यूशन के अगेंस्ट वोट किया था, क्योंकि ऑलरेडी इंडिया में भी पार्टीशन हुआ था। इंडिया को यह लगता था कि यार पार्टीशन ब्रिटिशर्स की वजह से हुआ है और इसमें इतने सारे निर्दोष लोग मारे गए हैं और पूरे भारत के दिल को चीर कर दिया है पार्टीशन करके। तो इंडिया ने इजराइल पैलेस्टीन के पार्टीशन का विरोध किया था। इंडिया ये चाहता था जैसे इंडिया में सभी धर्मों के लोग मिलजुल के रहते हैं, वैसे ही इजराइल पैलेस्टीन का पार्टीशन ना हो, दोनों एक ही देश बने रहें जिसमें जूज और अरब्स मिल के रहें शांति से, जैसे इंडिया में सभी धर्मों के लोग मिल के रहते हैं। हालांकि इंडिया के वोट का कोई असर नहीं हुआ। फाइनली यूएन ने दो स्टेट्स बना दिए, एक इजराइल दूसरा पैलेस्टीन। लेकिन जब इजराइल बन गया तो इंडिया ने इजराइल को एक्सटेंड कर दिया। हालांकि कॉन्सुलर लेवल पे रिलेशंस रखे सिर्फ इजराइल के साथ 40 सालों तक, और 1990s के शुरुआत में आके उन्नीस सौ बानवे में फाइनली इजराइल के साथ एम्बेसडर लेवल पे रिलेशंस इस्टेब्लिश किए गए। शुरुआत में इजराइल को रिकॉग्नाइज तो कर लिया था, लेकिन रिलेशंस बिल्कुल लो लेवल पे रखे। दूसरी तरफ पैलेस्टीन की बात करें, 1974 में इंडिया पहला नॉन अरब कंट्री बना जिसने पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी पीएलओ को रिकॉग्नाइज किया, और 1988 में पैलेस्टीन स्टेट को रिकॉग्नाइज किया गया इंडिया के द्वारा। लेकिन देखो बाद में धीरे धीरे ना इजराइल के साथ रिलेशंस ठीक होने स्टार्ट हुए, क्योंकि इंडिया जहां पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म से ग्रस्त था और इजराइल भी दूसरी तरफ टेररिज्म से ग्रस्त था, दोनों देशों को लगा कि हाँ टेररिज्म के मुद्दे पर हम दोनों आपस में कोऑपरेट कर सकते हैं, सिक्योरिटी कोऑपरेशन, इंटेलिजेंस कोऑपरेशन और अच्छे से हो सकता है। तो इन चीज़ों ने ना दोनों को नेचुरल एलाय बना दिया। दोनों सेम प्रॉब्लम से जूझ रहे थे तो दोनों के बीच में कोऑपरेशन बढ़ता गया। लेकिन चूंकि इंडिया में मुस्लिम पॉपुलेशन काफी ज्यादा है तो पैलेस्टीन का काज भी इंडिया ने नहीं छोड़ा। जब देखो पैलेस्टीन में यासिर अराफात ने बंदूक को छोड़ा ना ताकि कंफ्लिक्ट का पीसफुल रेजोल्यूशन निकाला जा सके, तो इंडिया ने हाथों हाथ टू स्टेट सॉल्यूशन को तवज्जो दी कि हाँ दोनों स्टेट मिलकर रहें डिग्निफाइड ढंग से इंटरनेशनल बॉर्डर्स के साथ में। आज के समय में इंडिया उन चुनिंदा देशों में शामिल है जिन्होंने दोनों जगह पे अपनी एम्बेसी को मेंटेन करके रखा है, एक तेल अवीव में और दूसरा रामल्ला में।
इसराइल और इंडिया के बीच में कोऑपरेशन आज के समय में काफ़ी ज़्यादा होता है। डिफेंस इक्विपमेंट्स में इंटेलिजेंस कोऑपरेशन 1999 कारगिल वार के दौरान इसराइल ने इंडिया की मदद की थी। और देखो एक चीज़, मोदी पहले ऐसे प्रधानमंत्री बने जिन्होंने इसराइल विजिट किया, और बीजेपी जो है ना वो इसराइल को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट करती है। वोट बैंक की पॉलिटिक्स है। कांग्रेस जो है वो पैलेस्टीन को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट करती है। वोट बैंक की पॉलिटिक्स है दोनों केसेस में। मतलब किस प्रकार का वोट बैंक कांग्रेस का है, किस प्रकार का वोट बैंक बीजेपी का है। जैसे अभी एग्जांपल देते हैं राइटर, इजराइल के खिलाफ हमला हुआ ना 7 अक्टूबर को, तो प्रधानमंत्री मोदी ने इजराइल के पक्ष में एक ट्वीट किया। बीजेपी सपोर्टर्स ने उस ट्वीट को बहुत रीट्वीट किया, उसका स्क्रीनशॉट बहुत शेयर हुआ। अक्सर आप देखोगे बीजेपी के सपोर्टर्स इजराइल के साथ आपको ज्यादा खड़े मिलेंगे, और दूसरी तरफ ज्यादा मुस्लिम्स हमारे देश में कांग्रेस को वोट देते हैं, तो कांग्रेस अपने वोट बैंक को देखते हुए पैलेस्टीन के काज का ज्यादा समर्थन करती है, और इजराइल को सपोर्ट कांग्रेस की सरकार के दौरान थोड़ा कम था। मतलब चोरी छुपे कोऑपरेशन चलता था, लेकिन खुलेआम कांग्रेस की सरकार कतराती थी ताकि देश में जो मुस्लिम्स हैं वो नाराज ना हो जाएं और हमारा वोट बैंक ना चला जाए। इसके बाद राइटर बोलते हैं, देखो कुछ दिनों पहले जब यूएन जनरल असेंबली में जन, यूएन जनरल असेंबली में कुछ दिनों पहले रेजोल्यूशन आया था ना सीज फायर करने के लिए, तो इंडिया ने उस रेजोल्यूशन के दौरान एब्सटेन किया था, जबकि फ्रांस जैसे देशों ने जो इजराइल के नेचुरल एलाई हैं, क्लोज एलाई हैं, उन्होंने उस रेजोल्यूशन का समर्थन किया था कि हाँ सीज फायर साइन होना चाहिए। इंडिया ने कहा था कि अभी नहीं होना चाहिए, समझ गए। इंडिया ने रीजन भी दिया था कि उस रेजोल्यूशन में हमास का जिक्र नहीं था। तो कुछ देशों को अजीब लगा था कि इंडिया जो हमेशा से टू स्टेट सॉल्यूशन की वकालत करता आया है काफी समय से, वो पूरी तरह से इजराइल के पक्ष में खड़ा है आज और पैलेस्टीन को भूल गया है। लेकिन अब हालात चेंज हो गए, अब काफी दिन हो गए, अब Gaza में बहुत सारे लोग मारे जा चुके हैं, उनमें से काफी निर्दोष भी हैं, और इजराइल ने बहुत बड़ा ऑपरेशन Gaza में चलाया, काफी लोग डिस्प्लेस भी हुए हैं, बमबारी लगातार की जा रही है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अब बढ़ गए हैं Gaza में। तो फिर से यूएन जनरल असेंबली में रेजोल्यूशन आया कि सीज फायर साइन होना चाहिए जल्द से जल्द। इस बार इंडिया ने उस रेजोल्यूशन के पक्ष में वोट दिया, तो इंडिया ने बोला कि हाँ अब सीज फायर होना चाहिए, बहुत टाइम अब हो चुका है। तो ना राइटर कहते हैं एक प्रकार से ना अब सीज फायर के पक्ष में वोट देके यूएन जनरल असेंबली में सरकार ने ना एक प्रकार से बैलेंस एस्टैब्लिश करने की कोशिश की है कि पहले आपने इसराइल का सपोर्ट कर दिया जब इसराइल के ऊपर हमला हुआ था, अब काफी टाइम हो गए, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बहुत बड़े हो गए हैं Gaza में, मुस्लिम वर्ल्ड पूरी तरह से पुरजोर ढंग से कोशिश कर रहा है कि जल्द से जल्द सीज फायर साइन हो। इवन यूएस भी आइसोलेट हो रहा है, सिर्फ 10 देशों ने इस रेजोल्यूशन का विरोध किया कि सीज फायर साइन नहीं होना चाहिए। बाकी ज़्यादातर देशों ने, एक सौ तिरपन देशों ने, 150 से ज़्यादा देशों ने समर्थन किया कि सीज फायर साइन करो जल्दी से जल्दी। कुछ देशों ने एब्सटेन किया और इंडिया भी अब उन देशों में शामिल हो गया जिन्होंने सीज फायर का समर्थन किया है। तो इंडिया ने एक प्रकार से ना बैलेंस इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है। राइटर ये कह रहे हैं कि इजराइल पैलेस्टीन इशू पे जो इंडिया का स्टैंड है ना वो थोड़ा ऊपर नीचे होता है। खास करके प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल में इंडिया इजराइल के पक्ष में वैसे तो ज़्यादा खड़ा दिखाई देता है, लेकिन कुछ चीज़ों पे इंडिया ने कंटिन्यूटी भी मेंटेन की है। जैसे टू स्टेट्स सॉल्यूशन की वकालत अभी भी इंडिया करता है और पैलेस्टीन को इंडिया पूरी तरह से भूला नहीं भूला नहीं है। तो मतलब थोड़ा सा चेंज है, इजराइल के पक्ष में ज़्यादा खड़े खड़ा दिखाई देता है, तो पैलेस्टीन के काज को लेके भी कंटिन्यूटी है। ये इंडिया की पॉलिसी है आज के समय इजराइल और पैलेस्टीन इशू पे। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। लास्ट में क्वेश्चंस देख लेते हैं जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। क्वेश्चंस ये दोनों आपको अटेम्प्ट करने हैं। पहला क्वेश्चन Special Category Status से संबंधित है, क्या क्राइटेरिया चेंज होना चाहिए? दोनों पक्ष में आपको आर्ग्यूमेंट्स देते हैं, देने हैं, पक्ष में भी और विपक्ष में भी क्राइटेरिया चेंज होना चाहिए या नहीं होना चाहिए किसी भी राज्य को Special Category Status देने के लिए। दूसरा, लैंड Digitalization से संबंधित है, क्या रैशनल है लैंड Digitalization का, क्या ऑब्स्टेकल्स हैं, सब कुछ आपको डिस्कस करना है। दोनों क्वेश्चंस का आंसर देना है 250 वर्ड्स में, दोनों 15-15 मार्क्स के क्वेश्चंस हैं। pwonlyias.com पे जाके आप इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हो। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कैसी लगी डिस्कशन आप कमेंट बॉक्स में बताइए। तो अभी की डिस्कशन में इतना ही है, कल मिलते हैं एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much for discussion.